फेमस यूट्यूबर एलविश यादव को कोट ने 14 दिन की नियाएक हिरासत में भीश दिया है एलविश की गिरफतारी रेव पार्टी में नशे के लिए साब का जहर सप्लाई करने के आरोप में हुई थी इस मामले में नौईडा के सेक्टर 20 थाने की पुलिस ने उन्हें पूशताच के लिए बुलाय था पूशताच के बाद एलविश यादव को गिरफतार कर लिया गया गिरफतारी के बाद एलविश को कोट में पेश किया गया पेशी के बाद कोट ने एलविश यादव को 14 दिन की नियाएक हिरासत में भेश दिया कोट में पेशी से पहले पुलिस ने एलविश का मेडिकल कराया एलविश की गिरफतारी के बाद उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें वो पुलिस वालों के साथ हस्ते हुए दिखाई दे रहे हैं दरसल बिग बॉस OTT2 के विनर अलविश यादव समेट पांच अन्य आरोपियों पर पिछले साल नमेंबर में नॉड़ा के सेक्टर 49 थाने में रिपोर्ट दर्च की गई थी पुलिस ने पाचों आरोपियों को गिरफतार कर लिया था इन पाचों की गिरफतारी बीजेपी नेता मेंका गांधी की एनिमल वेलफेर संस्था पीएफ की पहल पर हुई थी पुलिस ने उस वक्त एलविश को कई बार पूशताच के लिए बुलाय था लेकिन तब उनकी गिरफतारी नहीं हो पाई थी वो जमानत पर बाहर चल रहे थे मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एलविश के खिलाफ आईपीसी की धारा दोसो चरासी, दोसो नवासी, एकसो बीस पी और वाइल लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उननिस सो बहत्तर की धारा नौ, उन्तालेस, अर्तालेस, उड़ेंचास, पचासी क्यावन के तहत केस मजबूत कर लिया है, माना जा रहा है कि एलविश के खिलाफ जिन धाराओं में केस दर्श किया गया है, उसमें उनको लंबी सजा हो सकती है, जो सीधे तोर पर उनके करियर को प्रभावित करेगी, इसे 1988, 2001, 2014 और 2021 में चार बार संशोधित किया गया, इसका इस्तमाल नशीरे पदार्तों को बनाने, खरीदने, बेचने और सेवन करने वालों के खिलाफ किया जाता है, इसके तहट चरज, कांजा, अफीम, हिरोईन, कोकेन, मार्फिन, LSD, MMDA और एलप्राजोनम आते हैं, इसमें कई ड्रक्स का इस्तमाल दवाईयों के लिए किया जाता है, लेकिन इसका ज्यादा इस्तमाल प्रतिबंदित है, इस धारा में आरोपी को 10 से 20 साल तक जेल और 1 से 2 लाख रुपे तक का जुर्माना हो सकता है, इसके अलावा, वाइल लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, 1972 में 66 धाराए और 6 अनुसूचियां है, इन अनुसूचियों के तहत वन्ने जीवों की सुरक्षा की जाती है, पहली अनुसूची में जंगली जानवरों और पक्षियों क सुरक्षा मिलती है, इस सूची में 43 अन्ने जीव शामिल है, इन में बाग, चीता, भालू, तोता, मोर, बतक की कुछ परजातियां, तीतर, उल्लू, बाज, उट, बंदर, हाती, हीरन, सफेज, चुहा, साप, मगरमच, ऐलिगेटर और कच्छुआ को पालने पर सकती है, एलविश के खिलाफ लगाई गई आईपीसी की धारा, 284 उस शक्स पर लगाई जाती है, जो जहरीले पदार्थ के साथला परवाही से काम करता है, क्योंकि इस से किसी दूसरे व्यक्ति को नुकसान पहुचने की संभाबना रहती है, इसमें 6 महीने तक जेल और 1000 र पालने वाले की होगी, इसमें 6 महीने तक जेल और 1000 रुपे तक का जुर्माना है, आईपीसी की धारा, 120 किसी भी अपरात को अंजाम देने के लिए मिलकर साजिश रचने के लिए लगाई जाती है, इसमें जरूरी नहीं होता कि आरोपी खुद अपरात को अंजाम दे, वो एलविश यादव साब के जहर की तसकरी करने में बुरी तरहें फस चुके हैं, टीम न्यूज निशन